हेलो फ्रेंड्स, पिछले क्लास में हम लोगों ने Insert tab के बारे में पढ़ा था और Insert tab में हम लोगों ने पेजेस के बारे में पढ़ा था। आज हम लोग टेबल्स के बारे में पढ़ते हैं। तो टेबल्स होता क्या है? तो टेबल सिंपल, ये देखिए, ये कुछ इस टाइप का टेबल यहाँ पे लग सकता है। आपको जितना टेबल चाहिए, हम लोग टेबल बनाते क्यों हैं सबसे पहले ये समझिए। तो टेबल हम लोग क्यों बनाते हैं? तो मान लीजिए हमको पाँच स्टूडेंट का टेबल बनाना है कि कौन स्टूडेंट कितना दिन प्रेजेंट रहता है, कितना दिन एब्सेंट रहता है, और भी बहुत सारा, कौन अपना होमवर्क करके लाता है नहीं लाता है, ये सब के लिए तो हम लोग यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि हमको कितना रो चाहिए, कितना कॉलम चाहिए, जितना चाहिए हम यहाँ से सेलेक्ट करके ले सकते हैं, पहला ऑप्शन। दूसरा, दूसरा तो यहाँ पे एक ऑप्शन दे रहा है Insert tab का, इसके ऊपर जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पे नंबर ऑफ कॉलम एक ऑप्शन आ जाएगा। जैसे ये ऑप्शन आ जाएगा तो आप क्या कीजिएगा, यहाँ पे, यहाँ पे आप जैसे नंबर ऑफ कॉलम कितना चाहिए, मैं यहाँ पे सिक्स ले लेता। और यहाँ पे एक चीज़ और देखिएगा, ये जो इसका जो साइन है, ये जो ट्रायंगल है ऊपर की ओर का, इससे क्या होगा, हमारा ये नंबर देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे इंक्रीज़ करेगा देखिए, और इससे क्या होगा, इससे हमारा नंबर डिक्रीज़ करेगा। मतलब इसमें ऑप्शन दिया रहता है कि आप यहाँ पे टाइप भी कर सकते हैं या फिर इससे आप पेज को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अभी हम क्या करते हैं, इसको हटाते हैं और हम यहाँ पे ये क्या है, रो है ना, तो हम रो को फोर ले लेते हैं। अभी यहाँ पे ओके बटन प्रेस करते हैं तो ये देखिए, अभी इसमें जैसे देखिए यहाँ पे हम नाम डाल देते हैं, नाम डाल देते हैं, टैब का यूज़ करेंगे, नेक्स्ट में जाएंगे, यहाँ पे रोल नंबर डाल देते हैं, रोल नंबर डाल देते हैं, यहाँ पे टैब का यूज़ करते हैं, यहाँ पे सब्जेक्ट डाल देते हैं, सब्जेक्ट डाल देते हैं, और यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे मार्क डाल देते हैं, फुल मार्क डाल देते हैं, फुल मार्क डाल देते हैं, और यहाँ पे हम क्या डाल देते हैं, obtain mark, O slash B slash obtain mark, ठीक है, ऑब्टेन मार्क। फिर टैब का यूज़ करते हैं और यहाँ पे हम क्या करते हैं, फुल मार्क डाल देते हैं, फुल मार्क तो है ही। हम इसको अभी बताते हैं दूसरा, इसको डिलीट कैसे करेंगे। मान लीजिए पहले अभी इसको ये दिखने में थोड़ा सा शॉर्ट लग रहा है, तो हम इसको अगर चाह रहे हैं कि इसका रो है उसको बड़ा करें, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे ठीक देखिए, यहाँ पे लेके आएंगे और देखिए अभी साइन कैसा दे रहा है, कुछ इस टाइप का साइन आएगा। तो इसको आप माउस का लेफ्ट वाला बटन प्रेस कीजिए, माउस को क्लिक कीजिए और नीचे लेके आइए, ये देखिए, ठीक है। अगर इसको साइज बढ़ाना है तो हम लोग बता चुके हैं, पढ़ चुके हैं कि साइज़ हम लोग कैसे बढ़ाएंगे। इसको सेलेक्ट कर लेंगे और हम क्या करेंगे, होम टैब में जाएंगे। होम टैब में जाने के बाद यहाँ पे एक साइज़ का ऑप्शन देगा, हमको जो साइज़ चाहिए होगा हम यहाँ से ले सकते हैं। ठीक है, तो आप साइज़ कहें किसी का भी बढ़ा सकते हैं जो आपको चाहिए। रो अगर आपको बड़ा करना है, इसका स्पेस कम है तो आप यहाँ से बड़ा कीजिए। कॉलम अगर बड़ा करना है तो आप कॉलम देखिए, कॉलम में भी आ जाएगा, कॉलम को बड़ा कीजिए, सम, ठीक है। अभी हम क्या करते हैं, इसके अलावा इसके अलावा इसमें एक और ऑप्शन देता है ड्रॉ टेबल का, ठीक। तो हम अभी क्या करते हैं, इसको हटा देते हैं और ड्रॉ टेबल समझते हैं। यहाँ पे आए और यहाँ पे एक ऑप्शन दिया ड्रॉ टेबल का, तो ड्रॉ टेबल में भी वही होता है। यहाँ पे एक टेबल ले लेते हैं और ये देखिए हम यहाँ पे ड्रॉ करवा देते हैं। ये देखिए अभी यहाँ पे ड्रॉ हो रहा है। ये हम कॉलम ले लिए। अभी कॉलम लेने के बाद हम यहाँ पे रो भी ले लेते हैं। जितना रो चाहिए वो डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको कितना रो चाहिए। अगर ज़्यादा हो जाएगा तो आप बाद में डिलीट भी कर सकते हैं। तो पहले हम ले लेते हैं, बाद में डिलीट करते हैं अगर एक्स्ट्रा हो गया तो। चलिए ये मेरा हो चुका है, बनका तै-, बन के तैयार हो चुका है। अब मान लीजिए इसमें कि हम यहाँ पे, हम यहाँ पे लिख रहे हैं, नाम लिख रहे हैं, या फिर यहाँ पे हम सीरियल नंबर लिख, लिख रहे हैं, सीरियल नंबर ले लिए, ठीक है। नेक्स्ट में क्या नेम ले लिए, नेम ले लिए, फिर टैब किए, यहाँ पे हम, आ, मा, आ, मार्क लिख लिए या फुल मार्क लिख लेते हैं, फुल मार्क लिख लेते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या ऑप्टेन, ऑप्टेन मार्क ले लेते हैं, ऑप्टेन मार्क ले लेते हैं, ठीक। अभी हम यहाँ पे, अभी देखिए एक चीज़ समझिए, ये नहीं आया तो हम क्या करते हैं, इसके साइज़ को या तो हम बड़ा कर देंगे, ठीक है, अभी आ गया, ठीक, ऑप्टेन मार्क, नहीं तो हम इसके साइज़ को भी छोटा कर सकते थे। अभी ये सब, ये सब आ गया, तो इस सबको हटाना है तो हम क्या करेंगे, हटाने के लिए माउस का यहाँ, माउस को यहाँ पे लेके जाएंगे, माउस का राइट वाला बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पे देखिए डिलीट सेल का ऑप्शन देगा, इसके ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पे एक ऑप्शन देता है delete entire row, entire column, sorry entire column. Column का मतलब क्या होता है, ये सारा, तो हम इंटायर कॉलम डिलीट कर देते हैं। अभी डिलीट हो गया। फिर यहाँ पे आए, फिर से राइट क्लिक किए, इसको भी डिलीट कर देते हैं, ये इंटायर कॉलम फिर से डिलीट कर दिए। फिर से एक और बचा हुआ है हमारा यहाँ पे, तो हम क्या करते हैं, माउस का राइट बटन प्रेस करते हैं, डिलीट सेल पे जाते हैं, उसके बाद इंटायर कॉलम के ऊपर क्लिक कर देते हैं, ओके बटन प्रेस करते हैं, ये डिलीट हो गया। अभी हमारा टेबल बन के तैयार हो गया। चलिए अभी हम क्या करते हैं, नेक्स्ट क्लास में हम इलस्ट्रेशन के बारे में पढ़ते हैं। इसमें तीन चार टॉपिक है, पिक्चर है, क्लिप आर्ट है, शेप्स है, स्मार्ट आर्ट है और चार्ट है, ये सारा पढ़ते हैं। चलिए वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताइए, और वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।